हरिओम। आप लोगों का MAYA GRAPHICS में फिर से स्वागत करते हुए आज मैं आप लोगों को Coreldraw में Avengers का लोगो कैसे क्रिएट करना है उसके बारे में बता रहा हूँ। तो अभी क्या है, पहले एक एलिप्स टूल लेता हूँ, लेके आपको क्या करना है, कंट्रोल को होल्ड करते हुए इसे ड्रैग करना है। तो अभी इसका साइज़ क्या है, एक हंड्रेड बाय हंड्रेड एम एम देता हूँ। अभी क्या है, इधर hundred M M by hundred M M दिया मैंने। अभी एंटर देता हूँ। तो एंटर देने के बाद अभी देखो इसमें क्या करना है मुझे, अभी इस सर्कल में एक स्ट्रिप जैसा आपको बनाना है। तो उसके लिए क्या है, इधर एक नाइन एम एम छोड़ता हूँ और राइट साइड में भी नाइन एम एम छोड़ना है। नाइन प्लस नाइन एटीन एम एम होता है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, इस सर्कल को कॉपी पेस्ट करता हूँ। कॉपी पेस्ट करने के बाद इसको क्या है, हंड्रेड माइनस एटीन करता हूँ तो ये क्या हो रहा है, एटी टू हो रहा है। एटी टू बाई एटी टू रखता हूँ, रख के एंटर देता हूँ तो देखो अभी ऐसा आ गया। तो अभी ये अंदर का सर्कल सिलेक्टेड है, ये सर्कल सिलेक्टेड है। इसको क्या है, कन्वर्ट टू करो करता हूँ। कंट्रोल क्यू बोलने से क्या है, कन्वर्ट करो होता है। अभी क्या है, शेप टूल लेता हूँ, लेके ऐसे ड्रैग करो आप। ये चारों पॉइंट अभी सिलेक्टेड है। अभी मैं क्या करता हूँ, इधर क्या है, ऐड नोट्स करके एक ऑप्शन है, इधर क्लिक करता हूँ तो देखो भी ऐसे बीच में ऐसे पॉइंट्स आ गए। तो अभी मुझे क्या करना है, इस पॉइंट के साथ मुझे एक लाइन ड्रॉ करना है ऐसे। तो इसके लिए इस पोर्शन को थोड़ा जूम कर लेता हूँ। जूम करके फ्री हैंड टूल लेता हूँ, लेके आपको क्या करना है, इधर क्लिक करके कंट्रोल को होल्ड करते हुए इसे ड्रैग करना है। अभी क्या है, इसका विड्थ मुझे क्या है फाइव एम एम देना है। तो अभी मैं इसको क्या है, इधर विड्थ में क्या है फाइव एम एम दे के एंटर देता हूँ। तो देखो अभी ये फाइव एम एम आ गया। अभी इसको क्या है, मुझे फोर्टी फाइव डिग्री रोटेट करना है। इधर क्या है, एक फोर्टी फाइव डिग्री रोटेट कर लेता हूँ। रोटेट करने के बाद देखो अभी ये क्या हो गया, एंटी क्लॉकवाइज में रोटेट हुआ। तो मुझे एक्चुअली इस तरफ करना था, तो इसीलिए अभी मैं क्या करता हूँ, हॉरिजॉन्टल कर लेता हूँ। तो देखो अभी ऐसा आ गया। अभी इधर क्या है, एक नोड है, इस नोड को होल्ड करते हुए ऐसे ड्रैग करता हूँ। जैसे इस लाइन पे आता हूँ तो इधर आपको एज करके बता रहा है, आपको थोड़ा ऐसे ही ड्रैग करना है। जैसे ही नोड करके आता है तभी आपको क्लिक को छोड़ देना है। देखो अभी इधर नोड आया तो अभी क्लिक छोड़ दिया मैंने। सो अभी इसको क्या है, थोड़ा जूम आउट कर लेता हूँ। सो अभी आपको क्या करना है, एक स्ट्रिप लेना है। अभी रेक्टेंगल टूल लेता हूँ, लेके ऐसे ड्रैग करता हूँ। अभी एक स्ट्रिप आ गया। तो अभी इसका साइज क्या है, विड्थ क्या है, फिफ्टीन एम एम देता हूँ। और इसका जो हाइट है इसको नाइन्टी एम एम देता हूँ, दे के एंटर देता हूँ। सो देखो अभी ऐसा आ गया। अभी ये जो स्ट्रिप है इसका जो राइट बॉटम पॉइंट जो है, ये नोड करके है, इधर दिखा रहा है आपको। इस नोड को होल्ड करके ऐसे ड्रैग करता हूँ। इस पॉइंट पे आने के बाद आपको क्लिक को छोड़ देना है। इसको देखो अभी जूम करेंगे तो ऐसा दिख रहा है, देखो एक्यूरेट इस पॉइंट पे स्नैप हुआ है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, इधर इतना होने के बाद ये जो लाइन है, इस लाइन को और एक एक अप लाइन इधर क्या है ऐसे कॉपी कर लो। इधर राइट क्लिक किया मैंने, माउस राइट क्लिक करके लेफ्ट क्लिक छोड़ने से कॉपी हो रहा है। तो अभी इस लाइन को स्ट्रेट करना है, तो इसको और एक बार आप क्लिक करो तो ऐसा रोटेशन का आता है। तो अभी इसको क्या है, कंट्रोल के साथ ऐसे होल्ड करके ड्रैग करता हूँ तो देखो अभी ऐसे स्ट्रेट में आ गया।
अभी आपको क्या करना है, ये जो नोड है ऊपर का, इस नोड को होल्ड करना है। होल्ड करके ऐसे ड्रैग करता हूँ तो देखो अभी इधर क्या है, इंटरसेक्शन करके आ रहा है, तभी आपको क्लिक को छोड़ना है। अभी ये ब्लैक में ब्लैक लाइन वो ठीक से नहीं दिख रहा है, तो इसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, इसका कलर चेंज करता हूँ। सो उसके लिए क्या है, कलर पैलेट में आके माउस राइट क्लिक करना है। तो देखो अभी लाइन क्या है, रेड हो गया, ये आपको समझ में आ रहा है। अभी मैं क्या करता हूँ, ये जो लाइन है इस लाइन से नीचे एक लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ। एक डीसेलेक्ट करो पहले, डीसेलेक्ट करने के बाद फ्री हैंड टूल लेता हूँ। लेके अभी मैं क्या करता हूँ, इधर नोड करके आता है। देखो अभी जैसे ऐसे ड्रैग कर रहा हूँ नोड करके आ रहा है, तभी आपको क्लिक करना है। क्लिक करके कंट्रोल को होल्ड करते हुए ऐसे नीचे लेता हूँ, थोड़ा डिस्टेंस रखता हूँ, ऐसे रख के इधर क्लिक करता हूँ। तो देखो अभी ऐसा आ गया। ऐसा आने के बाद अभी आपको क्या करना है, एरो टूल लेना है। सो स्पेस पर आप प्रेस करेंगे तो एरो टूल आता है। तो अभी इसको और एक बार क्लिक करता हूँ। क्लिक करने से अभी देखो ये बीच में ऐसे रोटेशन का मार्क आ रहा है और बीच में पॉइंट पॉइंट है। इसको कंट्रोल को होल्ड करते हुए ऐसे ऊपर लेना है आपको। जैसे स्नैप होता है तब मैं क्लिक छोड़ देता हूँ। तो अभी इसको क्या है, रोटेट करना है। तो रोटेट करने के लिए अभी मैं माइनस में वैल्यू देता हूँ इसमें। सो इसको क्या करना है आपको, इधर रोटेशन में आता हूँ, इधर क्या है रोटेशन है, इसमें क्या करना है माइनस ट्वेंटी दे के एंटर देता हूँ। तो देखो अभी माइनस ट्वेंटी डिग्री आ गया है। इसी तरह क्या है, अभी इस बॉक्स का जो टॉप पॉइंट है इधर से एक लाइन लेता हूँ। तो इसके लिए क्या है, फिर से आप फ्री हैंड टूल ले लो, लेके इस पॉइंट पे आता हूँ। देखो अभी इधर स्नैप हो रहा है, नोड करके दिख रहा है, तभी आपको इधर क्लिक करना है। क्लिक करके कंट्रोल को होल्ड करते हुए ऐसे लेता हूँ तो स्ट्रेट में आ गया। अब फिर से इस लाइन को भी रोटेट करना है। अभी क्या है, स्पेस पर प्रेस करो तो एरो टूल आता है। एरो टूल आने के बाद और एक बार क्लिक करता हूँ तो देखो अभी ऐसे रोटेशन का मार्क आ रहा है। अभी इधर बीच में आपको एक सर्कल दिख रहा है, इसको कंट्रोल को होल्ड करते हुए ऐसे ड्रैग करता हूँ तो देखो अभी ऊपर ऐसे स्नैप हो गया। स्नैप होने के बाद इस लाइन को अभी रोटेट करना है। इधर भी क्या है, माइनस में वैल्यू देना है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, माइनस ट्वेंटी फाइव डिग्री करता हूँ। माइनस ट्वेंटी फाइव डिग्री दिया मैंने, देखो अभी ऐसा आ गया, ये आपको समझ में आ रहा है। अभी इस पोर्शन को थोड़ा जूम कर लेता हूँ। तो अभी ये जो बॉटम में जो सर्कल का जो बॉटम एज है, तो फ्री हैंड टूल लेता हूँ, लेके सर्कल का जो बॉटम एज है इधर आता हूँ। देखो अभी इधर क्वाड्रेंट करके आपको बता रहा है। अभी देखो इधर एज करके आ रहा है, इसको थोड़ा ऐसे ड्रैग कर लो आप। देखो अभी इधर क्वाड्रेंट करके बोल रहा है, तभी आपको क्लिक करना है। क्लिक करके कंट्रोल को होल्ड करते हुए ऐसे स्ट्रेट में लेता हूँ तो देखो अभी ऐसा आ गया। ओके, ये आपको समझ में आ रहा है। अभी इधर मुझे क्या करना है कि एरो जैसा मार्क करना है, तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, इधर आप क्या करो, अभी ये जो लाइन है इसको मैं डिलीट कर देता हूँ।
ओके, इस लाइन को भी ऐसे सेलेक्ट करके आप डिलीट कर दो। अभी क्या है, इधर एरो मार्क बनाना है मुझे, तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, एक फ्री हैंड टूल से एक लाइन ड्रॉ कर लो। इधर इधर क्लिक करके कंट्रोल को होल्ड करते हुए इसे क्लिक करता हूँ। अभी इसका भी क्या है विड्थ साइज मैं बता रहा हूँ। अभी इस बॉक्स का विड्थ क्या है 15 एम एम है, तो इसको क्या है ट्वेंटी, ट्वेंटी टू तक लेता हूँ मैं। अभी इसको क्या है 22 एम एम देता हूँ। विड्थ में मैं क्या करता हूँ 22 दे के एंटर देता हूँ। अभी क्या है इस लाइन का विड्थ क्या है 22 है। अभी इस नोड को ऐसे होल्ड करके ऐसे ड्रैग करता हूँ, इस पॉइंट पे लाके इधर छोड़ देता हूँ, तो देखो अभी ऐसा आ गया। अभी इस लाइन को मुझे रोटेट करना है, इसको और एक बार आप क्लिक करो, क्लिक करके इसका पॉइंट पॉइंट क्या है इस तरफ लाता हूँ। अभी क्या है इसे ऊपर की तरफ करना है, तो पॉजिटिव में वैल्यू देना है। तो अभी मैं सिर्फ क्या है 40 डिग्री देता हूँ, 40 दे के एंटर करता हूँ, तो देखो भी 40 डिग्री आ गया। अभी इस लाइन को और एक बार आप क्लिक करो तो नॉर्मल सिलेक्शन आता है। इसको आपको क्या करना है, कंट्रोल को होल्ड करते हुए ऐसे लेना है, लेके आप माउस को राइट क्लिक कर लो, तो देखो अभी ऐसे कॉपी बन गया। ऐसे कॉपी होने के बाद अभी क्या है थोड़ा जूम कर लेता हूँ। स्मार्ट फिल लेना है आपको, इधर क्या है ये स्मार्ट फिल टूल है, इसको सिलेक्ट किया मैंने। कलर क्या है स्पेसिफिक है, आप कौन सा भी कलर आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो अभी क्या है इधर क्लिक करता हूँ तो देखो अभी कलर फिल हो रहा है। इधर भी क्लिक करता हूँ, ये दो पार्ट हुआ है। तो अभी क्या है इस ऑब्जेक्ट को और शिफ्ट को होल्ड करते हुए इसको सेलेक्ट करता हूँ, दोनों को सेलेक्ट करके वेल्ड करना है आपको। देखो भी ऐसा वेल्ड हो गया। अभी क्या है नेक्स्ट इसमें इस ट्रायंगल को आप क्या करो शिफ्ट पेज डाउन करो। शिफ्ट पेज डाउन करने से इसे नीचे आ गया। अभी इस लाइन को सेलेक्ट करता हूँ, शिफ्ट को होल्ड करते हुए ऐसे ड्रैग करता हूँ, थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ इसे। इसी तरह इस साइड का भी लाइन ले लेता हूँ, ये आपको समझ में आ रहा है। अभी क्या है इस लाइन से मुझे क्या करना है, इस पीछे का स्ट्रिप कट करना है। अगर वैसे ही करूँगा तो ये क्या है थिन लाइन कट होता है, तो इसीलिए अभी मैं क्या करता हूँ इस लाइन का थिकनेस थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ। तो इसको सेलेक्ट करना है, शिफ्ट के साथ इस लाइन को भी लेता हूँ, दोनों लाइन को लिया मैंने, लेके इधर पेन में आता हूँ। इधर क्या है एक है आउटलाइन पेन करके है, इसको क्लिक करता हूँ। अभी एक टेन पॉइंट रखता हूँ, थोड़ा थिकनेस ज़्यादा किया मैंने। अगर आप लाइन के साथ इसको कट करेंगे तो हेयर लाइन कट होता है। तो अभी हमको क्या करना है, इस थिकनेस को गैप के साथ इसको कट करना है। तो इसीलिए इन दोनों लाइन को अभी मैं क्या करता हूँ अरेंज में जाके कन्वर्ट आउटलाइन टू ऑब्जेक्ट बोलना है। तो देखो अभी ये दोनों लाइन क्या है ऑब्जेक्ट हो गया। ऑब्जेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, अभी क्या है इधर बाहर से ऐसे ड्रैग करता हूँ, फिर देखो ये सब सिलेक्ट हो गया। इस पोर्शन को थोड़ा जूम करता हूँ ऐसे, कीबोर्ड से क्या है ऐसे थोड़ा आप ऐसे ऊपर की तरफ ले लो, यानी बॉक्स के कॉर्नर तक ऐसा आना चाहिए। तो इसको ऐसे क्या है थोड़ा गैप देता हूँ।
ये आपको समझ में आ रहा है। अभी देखो इस पॉइंट को लगना चाहिए, वो ऐसे लेता हूँ। लेने के बाद अभी क्या है, अभी इस पॉइंट को अरेंज करने के बाद अभी क्या है, इस स्ट्रिप को और इस स्ट्रिप को दोनों को सिलेक्ट करता हूँ। सिलेक्ट करके और जो ये स्ट्रिप है इस स्ट्रिप को भी शिफ्ट के साथ सिलेक्ट करके बैक माइनस फ्रंट बोलना है। तो देखो अभी ऐसा कट हो गया। अभी ये जो कलर हमने फिल किया है इस ट्रायंगल को सिलेक्ट करता हूँ। सिलेक्ट करके आपको क्या करना है, शिफ्ट पेज अप करना है, तो ऊपर आ जाता है। ये आपको समझ में आ रहा है। अभी क्या है, और एक एक ऐसे स्ट्रिप लेता हूँ। ऐसे स्ट्रिप लिया मैंने। अभी इसका जो हाइट है इसको क्या है 15 एम एम देता हूँ। इसका हाइट मैंने 15 एम एम दिया है। अभी ये सिलेक्टेड है, पहले इसको सिलेक्ट करना है, बाद में ट्रायंगल को सिलेक्ट करता हूँ। सिलेक्ट करके ई बोलता हूँ तो देखो अभी हाइट में सेंटर हो गया। अभी इसको क्या है, वेल्ड कर देता हूँ तो सिंगल ऑब्जेक्ट हो गया। ये आपको समझ में आ रहा है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, फिर से क्या है, स्मार्ट फिल में आना है। आके आपको क्या करना है, इधर क्लिक करना है। देखो अभी ऐसे स्मार्ट फिल हो रहा है तो इधर भी क्लिक कर लेता हूँ। इस पोर्शन को भी ऐसे क्लिक कर लो आप, ये आपको समझ में आ रहा है। अभी क्या है, इधर इस पोर्शन को थोड़ा जूम कर लो, इधर भी क्लिक करता हूँ। अभी इन सब पोर्शन को आपको सेलेक्ट करना है, शिफ्ट को होल्ड करते हुए सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करके वेल्ड कर लेता हूँ। वेल्ड करने से देखो अभी ये सिंगल ऑब्जेक्ट बन जाता है। तो अभी देखो इसके साथ साथ इसको भी सेलेक्ट करता हूँ अभी। सो ऐसे शिफ्ट को होल्ड करते हुए सेलेक्ट कर रहा हूँ मैं, तो इसको वेल्ड करता हूँ। तो देखो अभी ऐसे सिंगल ऑब्जेक्ट बन रहा है। इसको मूवमेंट करके आप एक बार देख सकते हैं। अभी देखो इन दोनों को भी सिलेक्ट करता हूँ, सेलेक्ट करके ऐसे वेल्ड कर लेता हूँ। तो देखो अभी ये सब मिलके क्या है, एक सिंगल ऑब्जेक्ट बन गया है। ऐसे ड्रैग करके एक बार चेक कर लेना आप। ऐसे सिंगल ऑब्जेक्ट करने के बाद अभी मैं क्या करता हूँ, इस पोर्शन को थोड़ा जूम कर लो ऐसे। अभी क्या है, इस लाइन को क्या है डिलीट कर देता हूँ। अभी जैसे हमने इधर एरो मार्क के लिए जैसे हमने कट किया था उसी तरह इस स्ट्रिप को भी इधर कट करना है। इससे पहले अभी मैं क्या करता हूँ, जो अंदर का ये सर्कल है इसको सेलेक्ट करो। शिफ्ट के साथ आपको क्या करना है, जो बाहर का सर्कल है इसको सेलेक्ट करके बैक माइनस फ्रंट बोलना है। तो क्या है, अंदर का सिर्फ क्या है, अभी ये स्ट्रिप जैसा बन गया है ये। तो अभी मैं क्या करता हूँ, इधर इस पोर्शन में क्या है, फ्री हैंड टूल लेके इस लाइन को जैसे इधर क्या है एज करके आ रहा है तभी आपको क्लिक करके इधर तक ऐसे लेता हूँ। इसी तरह क्या है इधर भी लेना है आपको, इधर क्लिक करके ऐसे लेता हूँ। दोनों तरफ लिया मैंने। तो अभी क्या है, ऐसे आप ड्रैग करो, ड्रैग करके ऐसे सेलेक्ट करो, यानी वो दोनों लाइन सेलेक्टेड है अभी। देखो जो भी हमने दो लाइन ड्रॉ किया था वो दोनों सेलेक्ट हुआ है। ये आपको समझ में आ गया। अभी इसको अंडू करता हूँ। अभी इसका थिकनेस क्या है, उसी तरह क्या है 10 पॉइंट देता हूँ। इधर पेन आउटलाइन पेन में आके 10 पॉइंट दिया मैंने। सो 10 पॉइंट देने के बाद अभी ये लाइन है तो ये क्या है, सिर्फ हेयर लाइन जैसा कट होता है, इसको ऑब्जेक्ट करना है। उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, अरेंज में आके कन्वर्ट आउटलाइन टू ऑब्जेक्ट बोलना है। तो ऑब्जेक्ट हो गया। शिफ्ट के साथ इस सर्कल को सिलेक्ट करके बैक माइनस फ्रंट बोलना है। तो देखो अभी ऐसा कट हो गया।
अभी फिर से आप क्या करो, स्मार्ट फिल लेके इधर क्लिक कर लेना आप, इसको भी क्लिक करता हूँ। अभी आपको क्या करना है, इसको सेलेक्ट करके शिफ्ट के साथ इन दोनों को सेलेक्ट कर लेना, करके वेल्ड करता हूँ। तो देखो अभी ये सिंगल ऑब्जेक्ट बन गया। ये क्या है, लोगो रेडी हो गया। तो अभी इसको और थोड़ा क्रिएटिव कैसे करना है उसके बारे में बताता हूँ आपको। तो अभी क्या है, इसमें कुछ टेक्सचर देता हूँ मैं अभी। सो अभी इसको क्या है, इधर फिल टूल में आता हूँ। फिल टूल में आके आपको क्या करना है, पैटर्न फिल में आना है। पैटर्न फिल में आने के बाद इधर क्या है, फुल कलर करके है, इधर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद इधर आ जाओ आप। तो इसमें कौन सा आपको चाहिए वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अभी इसको ले लेता हूँ, लेकिन अभी क्या है, इसको ओके बोलता हूँ। तो देखो अभी ऐसा आ गया, लेकिन ये टेक्सचर थोड़ा आपको बड़ा लग रहा है। अभी देखो ये बड़ा लग रहा है, तो इसको छोटा करने के लिए अभी फिर से इधर आता हूँ, पैटर्न फिल में आ जाओ। आने के बाद अभी क्या है, ये हंड्रेड है, विड्थ इसका फिफ्टी बाय फिफ्टी रखता हूँ। फिफ्टी बाय फिफ्टी रख के इसको क्या है, ओके बोल दो आप। तो देखो अभी ऐसा आ गया। तो अभी मैं क्या करता हूँ, इसको, इसका जो आउटलाइन है इसको माउस राइट क्लिक करता हूँ तो आउटलाइन रिमूव हो गया। वैसे ही एक कॉपी इधर रख लेता हूँ। तो अभी इसको क्या है, बिटमैप करना है मुझे। तो इसको क्या है, बिटमैप में आके कन्वर्ट टू बिटमैप बोलता हूँ, यानी इमेज हो जाता है। रेजोल्यूशन क्या है, थ्री हंड्रेड है। इधर मोड क्या है, सी एम के है। अगर चाहे तो आप आर जी बी भी कर सकते हैं। अगर ऑफसेट प्रिंटिंग के लिए वगैरह भेज रहे हो तो आपको सी एम के रखना है। अगर लैब के लिए वगैरह भेज रहे हो तो आर जी बी रख सकते हैं आप। अभी के लिए आर जी बी रख रहा हूँ मैं। और एंटीलाइज को एक्टिव रखा है। ट्रांसपेरेंट को एक्टिव रखना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो स्क्वायर वाइट आ जाता है बैकग्राउंड में। तो इसको एक्टिव रख के आपको क्या करना है, ओके बोलना है। तो अभी ये क्या हो गया, बिटमैप हो गया। एक बार ये बिटमैप होने के बाद आप इसको क्या है, डबल क्लिक करने से क्या है, फोटो पेंट में जाता है। अभी देखो इसको मैंने डबल क्लिक किया तो इस लोगो को लेके वो क्या करेगा, Corel photo paint में जाता है। सो देखो अभी ऐसा आ गया। अगर एक एक बार आप डबल क्लिक करते हो तो अगर नहीं आ रहा है, अगर फोटो पेंट को नहीं जा रहा है तो तब आपको क्या करना है, टूल्स में आना है। टूल्स में आके ऑप्शन में आना है। ऑप्शन में आने के बाद आपको क्या करना है, एडिट में आना है। एडिट के अंदर अभी क्या है, double click edit bitmap in photo paint करके इधर है। अगर ये डीएक्टिव है तो इसको एक्टिव रखना है, रख के आपको क्या है, ओके बोलना है। तब आप इसको डबल क्लिक करेंगे तो क्या होता है, इस लोगो को लेके फोटो पेंट में ओपन होता है। तो देखो अभी फोटो पेंट में ओपन हो रहा है। देखो ऐसा ओपन हो गया। इतना ओपन होने के बाद अभी इसको क्या है, इफेक्ट में आता हूँ। इफेक्ट में आने के बाद आपको क्या करना है, टेक्सचर में आता हूँ। टेक्सचर में आके इधर क्या है, इधर प्लास्टिक करके है, इसको क्लिक किया मैंने तो देखो अभी ऐसा आ रहा है। इसमें क्या है, आप ज़्यादा कम करके ऐसे एडजस्ट कर सकते हैं आप। अभी इसमें क्या है, डेप्थ भी आप दे सकते हैं, तो हाईलाइट भी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। अभी थोड़ा ज़्यादा कर लेता हूँ मैं। तो देखो अभी ऐसा पूरा ग्लेज दिख रहा है। ओके, ये आपको समझ में आ रहा है। इसको थोड़ा मीडियम रखता हूँ।
इसको थोड़ा ऐसे मीडियम कर लिया मैंने। तो अभी इसको आप क्या करो, थोड़ा डेप्थ कम कर लेता हूँ। तो देखो अभी ऐसा स्मूथ लग रहा है, ये आपको समझ में आ रहा है। बहुत अच्छी तरह से आप इसका यूज़ ले सकते हैं, बहुत ही क्रिएटिव लगता है। तो स्मूथ और थोड़ा कर लेता हूँ इसे। ओके, ये आपको समझ में आ रहा है। इतना होने के बाद अभी इसको क्या है, ओके बोल देता हूँ। तो देखो अभी इसको अप्लाई हो गया है। अप्लाई करने के बाद क्या है, फोटो पेंट को क्लोज कर लेता हूँ। क्लोज करने के बाद अभी देखो इधर आपको पूछ रहा है सेव चेंजेस टू बिटमैप करके ऐसा पूछ रहा है, इसको यस बोलना है। तो क्या होता है Coreldraw में इधर देखो अभी ऐसा आ गया, ये आपको पूरा एम्बोस दिख रहा है कि ये आपको समझ में आ गया। तो अभी इसी तरह क्या है, अलग-अलग Design आप बना सकते हैं। अभी ये तो एक हो गया। अभी मैं क्या करता हूँ, इसको एक प्लेन कलर रख के लेके जाता हूँ। अभी ये लोगो क्या है, इसको एक नॉर्मल एक रेड कलर दे दिया मैंने। तो अभी इसको क्या है, बिटमैप करता हूँ और एक ऐसे कॉपी रखता हूँ। अभी इसको क्या है, कन्वर्ट टू बिटमैप बोलता हूँ। बिटमैप में आके कन्वर्ट टू बिटमैप बोलना है, यानी इमेज करना है उसको। रेजोल्यूशन 300 है, सो एंटीलाइज भी एक्टिव है, ट्रांसपेरेंसी भी है, इसको ओके बोल देता हूँ। अभी इसको क्या है, डबल क्लिक करो आप। डबल क्लिक करने से क्या है, फोटो पेंट में ओपन होता है। तो इसको मैक्सिमाइज कर लेता हूँ। तो अभी क्या है, इधर इफेक्ट्स में आता हूँ। इफेक्ट्स में आके आपको क्या करना है, इधर और एक, एक अच्छा इफेक्ट है ये। तो इसमें क्या है, कस्टम में आता हूँ। कस्टम में आके आपको क्या करना है, बम्प मैप में आना है। बम्प मैप में आके आपको अलग-अलग ये पैटर्न्स मिल जाएंगे। इसमें, इसमें बहुत सारे पैटर्न्स है, अलग-अलग पैटर्न्स आप दे सकते हैं। अभी इसमें क्या है, स्टाइल में क्या है, अभी वेंस करके है, ये लेता हूँ मैं। सो इसको लेने के बाद अभी इसको क्या है, टाइल बोलता हूँ, तो ऐसे नज़दीक में आ जाता है। इसमें चाहे तो आप बड़ा छोटा ऐसे इधर दे के अभी आप कर सकते हैं। तो अभी के लिए ऐसे ही ओके बोलता हूँ। तो देखो भी ऐसा आ गया। इतना होने के बाद फिर से क्या है, अभी इधर आता हूँ, इफेक्ट्स में आता हूँ। इफेक्ट्स में आके आपको क्या करना है, टेक्सचर में आना है। टेक्सचर में आके फिर से प्लास्टिक में आता हूँ। आने के बाद देखो अभी ऐसा लग रहा है। इसमें आप हाईलाइट ज़्यादा कम कर सकते हैं, इसमें डेप्थ भी आप ज़्यादा कम कर सकते हैं। तो देखो भी ऐसा आ रहा है। तो इसमें क्या है, स्मूथनेस भी आप ज़्यादा कम कर सकते हैं। ये सब करके आप चेक कर लेना। तो जैसे जैसे आप मूवमेंट करेंगे वैसे आपको समझ में आ जाता है। तो देखो अभी कुछ अलग टेक्सचर जैसा लग रहा है, इसको ओके बोलता हूँ। अभी इस फोटो पेंट को क्या करो आप, ऐसे क्लोज कर दो। क्लोज करके इधर क्या है, यस बोलना है। तो क्या है, Coreldraw में जैसे आपने क्लोज किया था वैसे ही ओपन होता है। ये आपको समझ में आ रहा है। देखो अभी इस तरह ये टेक्सचर बन गया। इस तरह क्या है, बहुत सारे Design आप Coreldraw में क्रिएट कर सकते हैं। अभी हमने क्या है, फोटो पेंट का हेल्प लेते हुए इस तरह का लोगो बना लिया हमने।
इस तरह क्या है नंबर ऑफ लोगोस वगैरह आप क्रिएट कर सकते हैं। अगर ये करते वक्त आपको कुछ डाउट्स वगैरह है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।